ऐसे लिए कील यानि की नेल का सबस्क्राइब क्या है तो आपने कभी सूचा है नेल को कैसे बनाया जाता है तो चलिए सुरू करते हैं नेल बनाने माले वाले फैक्टरी का अन्बोक्सिंग इस वीडियो को सबसे पहले आपने लाइक जरूर कर दीजिएगा और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजीगा क्योंकि हम इसी तरह के इन्योविटिव है लाते रहते हैं दोस्तों आपने अलग-अलग टाइब की और अलग-अलग मटरियल की नेल यूज़ की होगी पर इस फेक्टर में नेल बनाने के लिए कार्बन स्टिल का इस्तमाल किया जाता है और उसके लिए अलग-अलग टाइप के मटरियल जैसे की SS और MS भी यूज़ किये जाते हैं अब नेल बनाने की प्रोसेस स्टार्ट होती है बड़े से ड्रम पे लपेटे हुए स्टिल के वायर से स्टिल के वायर को अटोमेटिक मशिन में डाला जाता है और दोस्तो इस मशिन में में दो प्रोसेस होती है सबसे पहले दो कटर की मदर से वायर को कट किया जाता है और नुकिला सेफ दिया जाता है और प्रेस की मदर से नेल का हेड बनाया जाता है और ये पूरी प्रोसेस बहुत ही स्पीडली होती है और ये मसीन में 1 मिनिट में करीब 200 नेल तयार हो जाती है ये सा करें तयार हो जात्यब करें अप्सान करेंगरे इस दाए हो जात्यार हो जात्यार हो जात्यार है अब बार ये नेल को पॉलिस करने की उसके लिए नेल को स्पेस्चल सेंट के ड्रम में डाला जाता है और उस ड्रम को रोटेट किया जाता है पॉलिसिंग नेल रेडी है यूज होने के लिए और दोस्तो इस फैक्टरी में एक साल में करीब 25 मिलियन नियल तयार की जाती है और उसके लिए 10,000 टन मैटल का रो मटेरियल यूज किया जाता है अब आप अपने घर में नियल का इस्तमाल करेगे तो आपको पता होगा कि ये नियल कैसे बनाई गई है दोस्तो हम त्यार माल को जूट के बोरे में पैक करवा कर बजार में सेल कर सकते हैं कीले नुकीली होती है इसलिए प्लास्टिक के बैक के फटने का डर रहता है हम चाहें तो एक किलो पांच किलो और दस किलो के पैकेट भी बना सकते हैं दोस्तो वायर नियल का बिजने सुरू करने के लिए टोटल खर्चत साथ से आठ लाग रुपे के आसपास आता है जिसमें आपकी चार से पांच लाग रुपे की मसीन की प्राइस होती है उसके बाद रौ मेटरियल, पैकिंग मेटरियल, लेवर कॉस्ट, ट्रांस्पोटेशन और अन्य बाकी सारे खर्चे हैं चलिए अब इसके प्राफिट को समझते हैं इसमें टोटल प्रॉडक्शन कॉस्ट 32-35 रुपे के आसपास आता है रौ मेटरियल और बाकी खर्चे के साथ और ये त्यार माल बजार में 40-45 रुपे के हिसाब से बिखता है जिसमें हमारा एक केजी में प्रॉफिट 13-15 रुपे के आसपास आ रहा है अगर हमारी मसीन एक दिन में 500 किलो से 600 किलो का प्रॉडक्शन करती है उसके अलावा पैकिंग, कॉस्ट, ट्रांस्पोटेशन और बाकी खर्चे जब निकलने के बाद भी हमारा टोटल प्रॉफिट एक महीने का एक लास आता है दोस्तो सुरुवात में हमें थोड़ी मुस्किले हो सकती हैं अपने तयार माल को मार्केट में बेचने में हमें हर दुकान पर जाके अपने माल का सैंपल देना होगा और फिर उनसे और लेना होगा या फिर हम डारेक्ट डिस्टिब्यूटर के जरिये भी अपने तयार माल को बजार में बेच सकते हैं जिसके अंदर काफी सारी दुकाने होती है